आज के इस वीडियो में Educational Psychology में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं Personality Inventories के बारे में, जिसको हिंदी में व्यक्तित्व आविष्कारिका भी कहते हैं। कई जगह आपको आविष्कारिका की जगह सूची भी लिखा मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, हम समझेंगे कि Personality Inventories है क्या, इसका यूज किस तरह से किया जाता है। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। Personality inventories. Your personality can influence the type of work that you excel in और एंजॉय डूइंग, कि आपका व्यक्तित्व उस प्रकार के कार्य को प्रभावित कर सकता है जिसमें आप श्रेष्ठ हैं या जिसे करने में आपको आनंद आता है। तो आपका जो फेवरेट काम है, आपको जो चीजें अच्छी लगती है, आपको स्पोर्ट्स अच्छा लगता है, आपको म्यूजिक अच्छा लगता है, आपको डांस अच्छा लगता है, आपको टीचिंग अच्छी लगती है, ठीक है, तो आपको जो काम अच्छा लगता है अगर आप उसी फील्ड में आगे बढ़ें तो आप अपने काम को करके बहुत खुश होंगे और आप अपने काम को और बेहतर तरीके से कर सकेंगे। लेकिन इसके लिए आपको तो पता होना चाहिए ना कि आपको क्या चीजें अच्छी लगती हैं, क्या चीजें अच्छी नहीं लगती, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। अगर आपको अपने बारे में और बेहतर तरीके से पता होगा तभी तो आगे चलकर आप अपने फील्ड को चूज कर सकते हैं और उसी फील्ड पर आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि जो काम आपको अच्छा लगता है, जिसमें आप परफेक्ट हो, वही काम आप आगे, अ, करते हैं, उसी काम में अपना करियर बनाते हैं, तो आप हमेशा तरक्की करेंगे, उन्नति करेंगे। लेकिन इसके लिए आपको खुद के बारे में पता होना चाहिए। So to better understand yourself, you can use a self-assessment tool called a personality inventory, कि स्वयं को बेहतर तरीके से समझने के लिए आप व्यक्तित्व आविष्कारिका नामक स्व मूल्यांकन उपकरण का उपयोग कर सकते हैं। तो Personality Inventories क्या है, व्यक्तित्व आविष्कारिका क्या है? एक सेल्फ असेसमेंट टूल है जिससे हमें खुद को और बेहतर तरीके से जानने में, खुद को और बेहतर तरीके से समझने में मदद मिलती है, हेल्प मिलती है। तो आपके सामने एक असेसमेंट टूल है एक एग्जांपल के रूप में, जिसमें, अ, ट्रू एंड फॉल्स है, ठीक है। I like gardening, uh, magazines, I am unhappy with my sex life, I feel like no one understand me, I think I would enjoy the work of a teacher, I am not easily worked by noise. तो इस तरह से ट्रू फॉल्स, एग्री डिसएग्री, ठीक है, स्ट्रांगली डिसएग्री, स्ट्रांगली एग्री, तो इस तरह के जो सेल्फ असेसमेंट टूल होते हैं, तो एक क्या है, पर्सनैलिटी जो इन्वेंट्री है उसके एक एग्जाम्पल है। तो एक तरह का सेल्फ असेसमेंट टूल है जिसके माध्यम से हमें खुद को और बेहतर तरीके से जानने में, समझने में मदद मिलती है, ठीक है।
When you use this tool to identify your strength or preferences, it can help guide you towards your optimal career path. कि जब आप अपनी ताकत या वरीयताओं की पहचान करने के लिए इस टूल का, इस उपकरण का उपयोग करते हैं, तो यह आपको अपने इष्टतम करियर पथ की ओर मार्गदर्शन करने में मदद करता है। जब आप इस टूल का यूज करोगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी प्रायोरिटीज क्या है, आपकी प्रेफरेंस क्या है, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, तो उसी हिसाब से आप उस एरिया को चूज कर सकते हैं, उस एरिया की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। Personality inventory is the most popular method of personality assessment, कि व्यक्तित्व आविष्कारिका, व्यक्तित्व मूल्यांकन का सबसे एक तरह की लोकप्रिय विधि है। This is a self assessment method, often a standardized questionnaire that reveals insight into an individual's character. कि ये एक सेल्फ असेसमेंट टूल है, एक पद्धति है, ठीक है। आ, ये अक्सर क्या होता है, स्टैंडर्डाइज क्वेश्चन के रूप में होता है, जिससे किसी भी व्यक्ति के अंदर क्या है, उसकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, वो क्या चीजें बेहतर तरीके से कर सकता है, उसकी पसंद क्या है, उसकी नापसंद क्या है। तो इससे व्यक्ति का जो एक अंतर्मन है उसको और बेहतर तरीके से समझने में मदद मिलती है। These tests can help assess an individual's social characteristics, motivation, and attitudes, as well as his or her strength and weakness in various area. कि ये परीक्षण किसी व्यक्ति की सामाजिक विशेषताएं हैं, उसके मोटिवेशंस हैं, प्रेरणाएं हैं, दृष्टिकोण है, उसके साथ के साथ विभिन्न क्षेत्रों में उसकी क्या ताकत है, क्या कमजोरी है, किस फील्ड में अच्छा है, किस फील्ड में अच्छा नहीं है, तो इस जानने में हेल्प मिलती है इस टूल की मदद से। कौन सा टूल है? Personality inventories. तो Personality Inventories क्या है? एक सेल्फ असेसमेंट टूल है जिससे हमें खुद को बेहतर तरीके से जानने में, समझने में हेल्प करता है। It can also be used to help individuals determine their ideal or optimal career. किसका उपयोग व्यक्तियों को अपने आदर्श या इष्टतम कैरियर निर्धारित करने में मदद करने के लिए भी किया जा सकता है कि जो भी इंडिविजुअल है कौन सा करियर उसके लिए ज़्यादा अच्छा है, क्या इंडिविजुअल को पसंद है करना, उस हिसाब से वो किस करियर की तरफ आगे बढ़ सकता है। In this method, statement about certain traits of personality are constructed and the test is required to answer them as right, wrong, yes, no, true, false, agree, disagree, जैसे अभी एग्जाम्पल में भी हमने देखा था। तो इस तरह के क्वेश्चनेयर होते हैं और इस तरह के जो ऑप्शंस होते हैं, इंसान को जो भी उसको अच्छा लगता है अपने बारे में, अच्छा नहीं लगता, जिन जो चीज़ों के बारे में जो अच्छा लगता है नहीं लगता, तो true, false, yes, no, agree, disagree इस तरह से uh, कर सकता है। तो इससे उसको ये जानने में मदद मिलती है कि उसको क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, ठीक है। तो यही Personality Inventories है, ठीक है।
सो, कुछ क्वेश्चन भी और इसमें दिए गए हैं, जैसे do you have problem in sleeping, yes और नो, क्या आपको सोने में परेशानी होती है? ये एक तरह के Personality Inventories के क्वेश्चन है जिसका आंसर किसमें है, यस और नो में। ट्रू फॉल्स भी हमने देख लिया, यस और नो भी हम देख रहे हैं, ठीक है। एग्री डिसएग्री स्ट्रांगली एग्री वो भी हमने देख लिया, ठीक है। तो इस तरह का क्या है कि Personality Inventories के बारे में हमें क्या समझ में आया कि एक सेल्फ असेसमेंट टूल है जिससे किसी भी इंडिविजुअल को अपने बारे में बेहतर तरीके से जानने में, समझने में हेल्प मिलती है। इसी तरह से एक काउंसलर भी इस तरह के सेल्फ असेसमेंट टूल जो Personality Inventories इसका प्रयोग करके सामने वाले के बारे में, चाहे कोई स्टूडेंट हो कोई बच्चा हो, उसके बारे में और बेहतर तरीके से जान सकता है, समझ सकता है और उसके हिसाब से उसको आगे फ्यूचर के लिए गाइड कर सकता है। Okay, different types of personality inventories की अलग-अलग प्रकार के जो Personality Inventories हैं कौन-कौन से हैं, तो कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं, ठीक है। पहला क्या है, मिनेसोटा मल्टीफेसिक पर्सनैलिटी इन्वेंट्री, जिसको M M P I two भी कहते हैं। ओके, एक एग्जाम्पल है Personality Inventories का। बेल एडजस्टमेंट इन्वेंट्री, बेल समायोजन सूची, और कैटल की सिक्सटीन व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली, Cattell sixteen personality factor questionnaire. तो ये कुछ Personality Inventories के जो एग्जाम्पल्स हैं। तो हमें क्या समझ में आया इस वीडियो में कि Personality Inventories क्या है, एक सेल्फ असेसमेंट टूल है, एक स्व मूल्यांकन उपकरण है जिससे किसी भी इंडिविजुअल को खुद के बारे में अच्छे तरीके से जानने में, समझने में हेल्प मिलता है। उसकी क्या वीकनेस है, क्या स्ट्रेंथ है, उसकी प्रायोरिटीज क्या है, उसको किस एरिया में जाना चाहिए, किस फील्ड में जाना चाहिए। तो इसलिए Personality Inventories के माध्यम से किसी भी इंडिविजुअल को खुद के बारे में जानने में, समझने में हेल्प मिलती है। और अक्सर जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं और जो काउंसलर होते हैं, इस तरह का जो टूल का यूज बच्चों के बारे में, स्टूडेंट है उनके बारे में और बेहतर तरीके से जानने में, समझने में इस टूल का यूज करते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Personality Inventories क्या है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।